अक्सर ऐसा होता है ना कि जब भी हम किसी पार्टी या फी फंक्शन से घर पे आते हैं तो मीकप उतारने का तो बिल्कुल भी जी नहीं करता मन करता है कि ऐसे ही सोचा आराम करें फूप सूरती में चार चांद लगाने के लिए जो पर्श जूझूते हमने पहने थे उसे तो अतार के इतना सुकून मिलता है कि क्या ही बता है फिर बारी आती है heavy heavy jewelries पे जो हम पहनते हैं जिससे कि हमारे कान घुट घुट के जी रहे होते हैं और उतारने के बाद अलग ही level का comfort मिलता है उसके बाद हम अपने outfit को जो भारी भारी और जो अच्छा अच्छा outfit पहना है उसे हम change करते हैं अब आते हैं अपने comfortable कपड़ों में अब आप ही बताएं इतना सारा ताम चाम करने के बाद मीकप उतायने का जी करेगा पिल्कुल भी नहीं लेकिन मैं आपके साथ आज शियर करूंगी my three step lazy girl makeup removing routine now this is bio derma sensi bio lay ये cleansing milk है every time जब आप इसे लगाओगे तो you will feel very luxurious soothing and hydrating experience इसका texture काफी creamy soft thin है काफी hydrating है ये आपके skin में melt हो जाता है और makeup और other impurities को काफी gently remove कर देता है अगर अपकी dry और sensitive skin है कुछ भी suit नहीं करता है तो आपको ये try करना चाहिए ये आपको बिल्कुल भी disappoint नहीं करेगा ये आपके makeup को thoroughly clean भी करेगा साथी साथ बहुत ही प्यारा सा subtle moisturizing and hydrating texture भी आपके face पे छोड़ के जाएगा जिससे आपका face dry फील नहीं करेगा ये market पे मिलने वाले और milk cleanser की तरह नहीं है ये उनसे softer, creamier and thinner है इसमें है vitamin E, glycerine and squalene जो आपको एक soft texture provide करते है साथी साथ moisture को routine रखता है it is non-commandogenic and fragrance free थोड़ा सा लेके fingertips पे और cotton pad पे अच्छे से massage करना है face पे अन्जब makeup remove हो जाए एक साथ cotton pad की help से सब कुछ पोच लेना है मूद होने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है अगर आप makeup remove करें तो double cleansing ज़रूर करना जाए इसके बाद आपको face wash ज़रूर यूस करना जाए to get a healthy and supple skin face wash के लिए I am using Bioderma Sensi Bio Gel Musand यह gel based काफी moisturizing hydrating face wash है it contains vitamin E to reduce UV raise damage मैं face wash को हाथ में इस तरीके से foam कर लेते हूं and then I'll use it यह आपके face के excess oil को भी remove करते है आपके face काफी supple hydrating and nourishment provide करते है really like this face wash and आप देख सकते हो double cleansing करने के बाद मेरा face कितना ज़रूर है so make up जब आप करो तो हमेशा त्यानर को double cleansing करो अब आपना कोई भी favorite moisturizer लगा सकते हो मैं आपको suggest करूंगी कुछ भी ने घर में तो just aloe vera gel लो और लगा लो and that's it you are good to go lip balm लगाने का भी दिल नहीं कर रहा है तना जादा lazy है तो वही aloe vera gel लेके थोड़ा थोड़ा अपने lips पे सान तरीका है music मुझे music सनना बहुत परसे अंदे comment section ने पताना आपका favorite music कौन सा मैं मिलूंगे अपने अखली वीडियो में take care bye